दोश्कात दोस्तों मौसिक राशी फल के लिए आप सबी का फिर से अभी नंदन करता हूं पहले तो चौंकिये नहीं ये मैं ही हूं अभी तक आपने मेरे को क्ली चेफ ग्रूप में ही दिखा है मैं उस संकल्प वश में देख रहा हूं किस समय और तुजबे ने मुझे क्या रूप दे दिया है उसका मैं भी देदार कर रहा हूं जो आप देदार कर रहा है हैं खैर मासिक राशी फल की शुरूआत करते हैं सावन का महीना खतम भादो की शुरूआत हो चुकी है को बारिश पूरा देश में तरही माम है बर्कारितु ने इस धर्ती को निहाल कर दिया है कुछ जगों के जरूर कुछ सुखा जरूर है पर फिर भी अच्छी वारिश हो गई है और भादो की शुरूआत हो चुकी है भादो इतना करूर नहीं है जितना के सावन में हम लोगों ने एक् सEng style सितन Ciao भी ने बना टीजर s दे टेरां सिप्तंबर को कंट्पति स्won इस पे लावा नो सितना को मावस्त और 25 सितन्म्र को ओर नहीं पड़ेगा चोविस सितन्म्र से श्राद करम परारंब हो जाएगा काफी उत्सब भरा ये महीना है और ग्रहों के स्किती भी काफी बेटर होने जा रही है काफी लंबे समय से वक्री चले आ रहे है शनी माराज मारगी बो जाएंगे के तरीक को सूर्य कन्याराशी में प्रवेश करेंगे कन्या से करांती 17 से अक्तमबर को मंगल मकर में ही रहेंगे शुक्र एक तरीक को तुला में चले जाएंगे गुरू तुला में हैं है बुद्ध 2 सिप्तमबर को सी में और अपनी दुरुक्त गती से चलते हुए 19 तरीक को कन्या में परवेश कर जाएंगे रहू के तो अपने घर में ही रहेंगे और शनी दहनू में ही विचरण करते रहेंगे तो ये थी ग्रहों के स्थिति कुल मिला के समय कुछ अनकूल होने जा रहा है देश के आंतरिक हालात भी थोड़े बेतर होते चले जाएंगे ब्रस्पती की अंतरदेशा बहुत योग करक है देश के लिए गच के स्री योग बन रहा है आर्तिक स्थितिस गुरड़ हो रही है देश की किन्तू प्राकरतिक आपदाएं का कहर में जो नुकसान होने जा रहा है उसकी कमी हमेशा रहेगी उसकी पूर्टी करना काटिन है जानमाल का जो नुकसान है रंस की तो पूर्टी हो सकती है किन्तू जानमाल की परमात्माही मालिक बात करते हैं तुला राशी तुला रशी आप बहुत पहितर स्थिति में आ गई है ब्रस्पती चुकि आप गर छोडने की स्थिति में आ गई हैं तो तुला रशी को बहुत आराम होने जा रहा है जो स्वास्त्याबाद आयें इतने दिनों से चली आ रहे थी वो शनाय शनाय आप अंत की तरफ बढ़ रही है और मासकारम बड़े हैप्पी नोट पे हो रहा है राशी स्वामी अपनी राशी में प्रवेश कर रहे हैं बहुत अच्छी स्थिती में आप आजाएंगे और आपको भूमी का भी लाब होगा खोड़ा टेंपरेमेंट अपना जरूर कभू में रखें अपनी मा से मिशेश तोर पे समन्द अच्छे बना के रखें बाद विवाद को छोड़के अपने माता की आप सेवा करें उन्हें आपकी सेवाओं की जरूरत है ब्लड प्रेशर के फेशन्ट खास तोर पे सावधान रहें भाई बंदूं से लाब होगा सरगारी पक से लाब होगा खांस्तिती उत्तम भाग्या प्रबल कारेक्षेतर में पॉलिटिक्स चलती रहेगी पॉलिटिक्शन आप भी कोई काम नहीं है पॉलिटिक्स का जवाब पॉलिटिक्स से देना आपको आता है बहुत मिलाजुला के अच्छी स्तिती में है दो तिन और चा चंदरस्टम की स्तिती है शुकरवार के दिन खीर बना के छोटी कन्याओं को मिठाईयां बांटें चोकलेट्स बांटें चोटे बच्चों में या आगल वगल के लोगों में परशाद के रूप में खीर खिलाएं मागौरी की पुजा गरें आवश्यलाब में रहेंगे वरिश्चिक्राशी वरिश्चिक्राशी के स्वामी मनवल बहुत ही बेतरी स्तिती में प्राकरम को फुरा बल दिये हुए हैं और उपर से सूर्य दशंब हो में फिर ग्यारमे में जाएंगे 17 तरीक से बहुत ही उत्तम स्तिती बनी हुई है कारेक्षेतर का विस्तार हो रहा है सरकारी पक्ष से लाब हो रहा है आई की स्तिती उत्तम है खर्चे बड़े हुए हैं लक्जरी बेक्ष कर्च हो रहा है जीवन साती से मन मटाव रहेगा उसके अड़जस्ट करने के लिए आपको कला सीखनी होगी बैंक बैलेंस बनेगा खर्चा भी उतना ही रहेगा आपने उपर खर्च करेंगे दूसरों के उपर खर्च करने में थोड़ा हाथ आपका रूपी जाता है थोड़े खुले दिल से खर्च करने हैं क्या मन तो जरूर करेगा किन्तु सवाब अनरूप थोड़ा हाथ संकोच करेगी जाता है और फिर तामसी भोजन थोड़ी पेट समंदित व्यादियां दे सकता है तामसी भोजन का त्याब करें चंद्रस्टम किस्तिती पांच और चेतरी गाई को चारक लाएं हरी वस्तों का जैसे पालग गीया या चारे के रूप में गाई को गलाएं या कहीं मूं की दाल और हरा कबडा दान करें शिरिविश्णू जी के अराद न करें अवश्या लाब में रहेंगे धनू राशी धनू राशी पर से शली गुजर रहे हैं राशी स्वामी आइस्तान में उत्तम योग हैं स्थम्बर का मीना बहुत बढ़िया बीतने वाला है मारगी हुए ग्रहों का पूरा आपको लाब मिलेगा क्योंकि धनस्तान पर से मंगल गुजर रहे हैं वानी करकश नुकसान पंचा रही है रिष्टे नातों में दरार लगा रही है बंते काम बिगड रहे हैं काम सी भोजन स्वास्थे को नुकसान पंचा रहा है इन बातों को आपको खास तोर पे ध्यान देना होगा वायू जनित रोग परशान कर सकते हैं सनायू तंतर से जुड़े हुए रोग भी आपको परशान कर सकते हैं अपना खान पान का विशेश आपको ध्यान रखना पड़ेगा चोटे बाई बंदूओं से लाब है बड़े बाई बंदूओं से यारो मित्रों से भी फूर्ण लाब की स्तिति दिखाई दे रही है बागया प्रबल है कोई आपके खोड़ान को रोपने वाला नहीं है आपको पराट तरीक को चंदरस्टम की स्तिती है श्रीशिव जी की आराजना करें मामुक्तिंजा मंतर का जाब करें और दूद या दूद से बनी हुए चीजों का परशाद के रूप में सब में बांटें अवश्या आपको लाब होगा